अगर आपका एक्जाम में ऐसा कुशन पढ़ता है तो आपकी सारी कंजेंट्रेशन होती है चार माग तो कम से का माहिर है पता नहीं होता कि भाई साब चार और खराब करके बैठे माइनस लेकर जीरो आ जाता ठीक है भाई एक्जाम में कई बच्चे सो रहे होंगे हाँ आप सहा पर जाएंगे न भाई दिखो में बच्चे करते करते से लगरने जो सीरियस बच्चे वह एक लाक है साथ है ठीक है तो कि हो सकता है कि आप उनको देख कि भाई मै जिंदिगीी में इतना भी दुख है नहीं वैसे जितना मैं ले रहा हूं हां और अचानक से आपका मन करे यार यह भी तो है जो पनी जिंद्ध जंट कर रहा है तो बेटा यह तो रेंक दे रहे हैं मेरे को थोड़ा बहुत ही करना ठीक है बेटा यह सब जैसे होता है घोड़े का दिमाग बहुत चलता है तो उसके आखे तो वैसे ही जाके आपको चुप चाप एक्जाम देना है और इससे भी इंपोर्टेंट चीज जहां पर आपका सेंटर है उसका जो गेट है उसके सामने बहुत सारी भीड़ होगी ठीक है दो तरीके कर सकते हैं मैं से पहली बता रहा हूं जिन बच्चों का तयारी अच्छी है ठीक है वैसे करना तो नीचे क्योंकि कर्मा वापीस आता है ठीक है तो आप बहुत सारी पेपर लिखे जाना बहुत सारे ठीक है फाल तुके ऐसी फ़र्मला लिखे रफ शीट ले जाना अपनी वाली और यह फॉर्मला बहुत इंपोर्टेंट तक जाती गेट के सामने होके और यह वाला फर्मला कुछ भी बोलना ठीक है लेंसमेकर फर्मुले को चेंज कर देना वहां पर आदेव अच्छे हैं मैं जो पढ़का है कही हमारा खराब तो नहीं था फर्मला ठीक है तो एक तरीका यह भी होता है कि बस दहशत गर्दी फैलानी है एक्जाम के बार ठीक है जैशत गर्दी फैला देना थोड़ा तो तो कंप्टीशन कम होगा यो कि अगर आप नहीं करेंगे तो यह काम दूसरा कोई कर रहा होगा और अच्छे से कर रहा होगा ठीक है जहां पर भीड़ होई देखो दो यह ऑप्शन है भीड में जाओ तो डॉमिनेट करो हां सारे गलत फॉर्मले बोलना ठीक है और ऐसा कॉन्विडेंस से बोलना कि भाई पेपर तो तुम नहीं बनाया है और उसमें जो टीचर बढ़ाता तो फॉर्मला तो लगने ही आप तो नए फॉर्मली लगने है ठीक है हाँ और या फिर उस भीड़ से बिल्कुल दूर हो जान सब्सक्राइब का ठीक है सेलिबरेशन का तुम कॉफी में जाक होगे फूल पत्तियों के साथ भाई सा फॉर्मला ऐसे लटक रहे होंगे और तुम को यह कौन शाना भाई फॉर्मला वही होता प्लाप फूल पत्ती टेंशन देती इसरे तो बड़ी च्छे से बड़ी महनत क अपने उपर भाई confidence लो नहीं करना है ठीक है हाँ